जैसा कि एग्ज़ाम की डेट आ चुकी है, इसलिए शुरू करते हैं हम लोग अपनी एक सुपर फास्ट रिवीजन सीरीज। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, disinfection of water in our country is mainly done by. हमारे देश में पानी को साफ़ करने के लिए सबसे ज़्यादा कौन सी विधि अपनाई जाती है या फिर कैसे किया जाता है? तो ऑप्शन हमारे दिए हैं ए ऑक्सीजनेशन से, बी हाइड्रेशन से, सी क्लोरिनेशन से, डी फिल्ट्रेशन से। तो सही आंसर है हमारा सी क्लोरिनेशन से। सबसे ज़्यादा हमारे यहाँ पानी को साफ़ करने के लिए क्लोरीन का यूज़ किया जाता है। क्लोरीन से का यूज़ सबसे ज़्यादा क्यों किया जाता है? क्योंकि क्लोरीन जो है छोटे से छोटे बैक्टीरिया को भी मार देती है आसानी से, और ये उपलब्ध भी आसानी से होती है और ज़्यादा महंगी भी नहीं पड़ती है। तो बड़े लेवल पे क्लोरीन का उपयोग पानी को साफ़ करने के लिए किया जाता है। बाकी क्लेरिफिकेशन पूरा मैंने दिया है, इसको अच्छे से एक बार आप लोग देख लीजिएगा तो काफ़ी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। आगे चलते हैं। दूसरा क्वेश्चन है, कह रहा है which minerals and in what form are present in ground water. Ground water मतलब जो पानी ज़मीन के अंदर है उस पानी में कौन सा मिनरल और किस रूप में होता है। तो ऑप्शन हमारे हैं ए है F E and M N E ferrous and manganese रूप में होता है, बी कह रहा है F E and Cu in ferric and cupric के रूप में होता है, C F E and M N in ferric and manganese रूप में होता है, डी कह रहा है Cu and M N in copper and manganese रूप में होता है। तो हमारा सही ऑप्शन है answer A F E and M N in ferrous and manganese रूप में होता है। तो इसका क्लेरिफिकेशन देख लेते हैं एक बार। कह रहा है कि both these are present in their reduced forms, मतलब बहुत ही कम मात्रा में उपलब्ध होते हैं पानी में। If the ground water has more than the permissible amount कितना है, एफ ई लोहे के लिए लेस देन या फिर equal to zero point three M G litre and M N के लिए इससे zero point zero five M G litre से क्या ना कितना होना चाहिए, कम या सॉरी बराबर या कम होना चाहिए। Then it should be treated, जब तक इसको ट्रीट किया जाए, पानी को साफ किया जाए। अगला है how many types of waste water treatment plants are there based on the type of waste water. यानी वेस्ट वाटर के तरीके, मतलब कैसा कैसा बेस्ट वेस्ट वाटर है उसके अकॉर्डिंग कितने टाइप के ट्रीटमेंट प्लांट लगाए जाते हैं। यानी कि पानी जो ख़राब पानी है उसको शुद्ध करने के लिए, साफ़ करने के लिए हम कितने तरीके के आ, मतलब ट्रीटमेंट प्लांट लगा सकते हैं। तो हमारे ऑप्शन है ए पाँच तरीके के, बी चार तरीके के, सी दो तरीके के, डी तीन तरीके के। तो सही आंसर हमारा है डी तीन तरीके के। तो क्लेरिफिकेशन देख लेते हैं। There are three type sewage, industrial and agricultural. तो कौन कौन से होगा, सीवेज, इंडस्ट्रियल और एग्रीकल्चरल। आगे चलते हैं, ये वाला हो चुका है, डबल क्वेश्चन हो गया है।
कह रहा है on how many conditions does the intervention of waste water depend on. तो जो ऐसी कौन सी कंडीशन इससे वेस्ट वाटर डिपेंड करता है, नहीं वेस्ट वाटर क्यों और कहाँ पे ज़्यादा बनता है, कैसी कंडीशन होती है उसके लिए। तो ऑप्शन हमारे दिया ए पाँच, बी सात, सी छः, डी चार। आंसर हमारा सही है बी सात नंबर। तो क्लेरिफिकेशन देख ले रहे हैं, कह रहा है कि the seven factors are ground conditions, ground water level, location and type of water source, topography, quantity and quality of waste water produced, climatic, socio cultural factor. क्या सात चीज़ें हैं, सात फैक्टर हैं जो हमारे वेस्ट वाटर के क्वालिटी को मतलब डिसाइड करते हैं। और water level, ground water level दूसरी बात है, लोकेशन कहाँ पे है and type of water source, पानी किस सोर्स से आ रहा है, टोपोग्राफी वहाँ पे कैसी है, क्वांटिटी है क्या है और क्वालिटी क्या है, तो वेस्ट वाटर प्रोड्यूस्ड कैसे हो रहा है, क्लाइमेटिक वहाँ पे क्लाइमेट की और सोशियो कल्चरल फैक्टर्स क्या क्या है। आगे चलते हैं, कह रहा है which of the following methods can not be used for removing heavy metals from waste water. इसमें से कौन सा मेथड है जो हैवी मेटल्स को वेस्ट वाटर से रिमूव करने के लिए नहीं यूज़ किया जाता है। पहला है एक्टिवेटेड कार्बन एब्जॉर्प्शन, ये यूज़ किया जाता है। बी डीनाइट्रिफिकेशन, ये नहीं किया जाता है। C chemical precipitation, D ion exchange. तो हमारा आंसर है बी डी नाइट्रिफिकेशन जो होता है वो हम लोग क्या करते हैं, हैवी मेटल्स को वेस्ट वाटर से निकालने के लिए यूज नहीं करते। नहीं, भारी धातुएँ जो हमारे पानी में होती है, गंदे पानी में, उसको जब गंदे पानी को साफ किया जाता है तो भारी धातुओं को निकालने के लिए हम लोग क्या यूज़ नहीं करते हैं, डी नाइट्रिफिकेशन का यूज़ नहीं करते हैं। और बाकी ए एक्टिवेटेड कार्बन एब्जॉर्प्शन का भी यूज़ होता है, सी केमिकल प्रेसिपिटेशन का भी यूज़ होता है, डी आयन एक्सचेंज का भी यूज होता है। तो देखते हैं क्लेरिफिकेशन क्या कह रहा है इसका। कह रहा है activated carbon adsorption, chemical precipitation, ion exchange, coagulation, complexation, solvent extraction, foam flotation, electrodeposition. These methods are used for remove, removal of heavy metals from wastewater. Denitrification is a step for removal of nit-, nitrogen by formation of nitrogen gas from the wastewater. मतलब कि नाइट्रोजन गैस को निकालने के लिए हम किसी चीज़ का यूज़ करते हैं, डीनाइट्रिफिकेशन का यूज़ करते हैं। और बाकी सबका यूज इन तीनों ऑप्शन का किसमें करते हैं, हैवी मेटल्स को पानी से निकालने के लिए, गंदे पानी से हैवी मेटल्स को निकालने के लिए। और ये कब प्रोसेस अपनाई जाती है, जब गंदे पानी या सॉफ्ट या वेस्ट वाटर को हम लोग साफ या क्लीन किया जाता है तब। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन है which of the following food does not detoxify our body by removing heavy metals. कह रहा है कि ऐसा कौन सा फूड डज नॉट क्या करनी डिटॉक्सीफाई यानी कि नहीं डिटॉक्सीफाई कर सकता है हमारी बॉडी को डिटॉक्सीफाई या दूषित होने से, मतलब दूषित बॉडी को ठीक नहीं कर सकता है बाय रिमूविंग हैवी मेटल्स। तो ऑप्शन हमारे दिए A spirulina, B wild blueberries, C lemon water, D cheese. तो जो चीज़ होती है, जो पनीर होती है, वो हमारे बॉडी को डिटॉक्सीफाई करने में कोई भी रोल नहीं अदा करती है, किसी भी हैवी मेटल्स को नहीं निकालती है। क्लेरिफिकेशन देख लेते हैं। Spirulina, wild blueberries, lemon water, ये सब चीज़ें क्या हैं, हमारे ग्रास जूस हो गया, ये वेरेले ग्रास जूस हो गया, मतलब जौ का जो जूस हो गया, ये सब क्या करते हैं हमारे बॉडी में जाते ही डिटॉक्सीफाई करते हैं हमारे बॉडी को। लेकिन जो चीज़ या पनीर होती है वो हमारी बॉडी को डिटॉक्सीफाई नहीं करती है। तो क्लेरिफिकेशन थोड़ा अच्छे से आप लोग भी देख लीजिएगा, अभी उतना टाइम नहीं है बहुत ज़्यादा, इसलिए अभी मुझे क्वेश्चन कलेक्ट करके आप लोगों को देने हैं। अगला है the process of uptake heavy metals from waste water is called as biosorption. कह रहा जो प्रोसेस होती है हैवी मेटल्स को वेस्ट वाटर से निकालने के लिए वो बायोजॉर्प्शन कहलाती है। ये ट्रू है कि फॉल्स है? तो ये सही है। जो प्रोसेस देखो भी क्वेश्चन ये भी पूछ सकता है कि जो प्रोसेस होती है मेटल्स को, हैवी मेटल्स को पानी से, गंदे पानी से निकालने के लिए उस प्रोसेस का नाम क्या है, ये ध्यान रखना। तो इसको क्या होता है नाम, बायो ऑब्जर्वेशन। क्लैरिफिकेशन देख लो। The ability of some biological materials to accumulate heavy metals from waste water through metabolically mediated pathways to uptake heavy metals called as bioabsorption. अच्छे से समझ लो कि हैवी मेटल्स को वेस्ट वाटर से निकालने का जो प्रोसेस होता है उस प्रोसेस को क्या कहते हैं, तो कहते हैं बायो ऑब्जर्वेशन कहते हैं। आगे चलते हैं। कह रहा है which of the following does not lead to toxicity of waste water. कह रहा है इसमें से कौन सा है फॉलोइंग, इन चीज़ों चारों चीज़ों में से ऐसा कौन सा है जो वाटर में लेड की टॉक्सिसिटी वेस्ट वाटर में बनाता है। तो कौन सा है ऑप्शन देख लेते हैं, A magnesium, B arsenic, C lead, D chromium. तो क्लेरिफिकेशन देख, देख लेते हैं इसका ऑप्शन आंसर इसका ए सही है। Arsenic, lead, mercury, cadmium, chromium, copper, nickel, silver and zinc are few toxic heavy metals. देखो क्वेश्चन में ये भी हो सकता है कि चार पांच वो चार लिख देंगे कि टॉक्सिक मेटल, तीन लिख देंगे, एक विदाउट टॉक्सिक होगी, तो फिर आपको उसमें से पहचानना हो कौन सी टॉक्सिक है कौन सी टॉक्सिक नहीं है। इसलिए ये भी जानना जरूरी है कि arsenic, lead, mercury, cadmium, chromium, copper, nickel, silver and zinc few toxic heavy metal हैं। तो ये भी पूछ सकते हैं, पाइए कौन सा, मान लो चार ऑप्शन दे दिए एक हैवी मेटल्स नहीं होगी, तीन हैवी मेटल्स होंगी। तो आपसे पूछ सकते हैं कि इसमें से कौन सा है जो हैवी मेटल्स नहीं है, या फिर तीन ऐसे देंगे जो बिल्कुल भी हैवी मेटल्स नहीं है, एक हैवी मेटल्स दे देगा तो पूछेगा कौन सी इसमें से भारी धातु है, ठीक है। तो इसको भी जानना ज़रूरी है कि हैवी मेटल्स क्या होते हैं। That leads to toxicity of waste water. अब आगे देख लेना, फिलहाल अभी इसको बहुत ज़रूरी है ढेर सारे क्वेश्चन करने। छठा कह रहा है heavy metals in water bodies leads to an increase in waste water treatment cost. कह रहा है जो पानी में भारी धातुएँ होती हैं उनकी वजह से क्या होता है, जो हमारा पानी का ट्रीटमेंट प्लांट है उसकी क्या बढ़ जाती है, ट्रीटमेंट कॉस्ट बढ़ जाती है, उसको साफ करने की कॉस्ट बढ़ जाती है। तो ए सही है कि बी गलत है, तो ए सही है, मतलब ट्रू बात है ये, ठीक है। तो क्लेरिफिकेशन देख लेते हैं। कह रहा है arsenic, lead, mercury are few toxic heavy metals that leads to toxicity of waste water, वो टॉक्सिटी बढ़ाते हैं, causing serious health and environmental issues and their release into water bodies may lead to an surge in waste water treatment cost. ये ट्रीटमेंट कॉस्ट को बढ़ा देते हैं because of their difficulty in removal from waste water and high end technologies involve in the removal. Waste water से हैवी मेटल्स को निकालने के लिए हमको क्या करना पड़ता है, कॉस्ट बढ़ जाती है पर ट्रीटमेंट की, क्योंकि इसमें फिर क्या होता है, हाई लेवल की टेक्नोलॉजी भी यूज़ करनी पड़ती है, यानी भारी मशीनों का भी यूज़ करना पड़ता है। आगे चलते हैं। कह रहा था accumulation of definite metals in the body due to certain exposure is called as heavy metal poisoning. कह रहा है कुछ, अ, मतलब जो मेटल्स होती है जो हमारी बॉडी में जमा हो जाती है उनको क्या कहते हैं, उनको हैवी मेटल कहते हैं, मेटल हैवी मेटल पॉइजनिंग कहते हैं। कुछ मतलब ऐसे तरीके होते हैं खाने से या कुछ भी ऐसा होता है, धीरे धीरे करके क्या होता है हैवी मेटल्स हमारे अंदर जाते रहते हैं और वो हमें क्या करते हैं, धीरे धीरे हमारे अंदर हैवी मेटल पॉइजनिंग बना देते हैं। ये ट्रू है कि फॉल्स है, तो हमारा ए कह रहा है ट्रू, बी कह रहा है फॉल्स, तो ये सही है ए ट्रू। क्लेरिफिकेशन देख लेते हैं। कह रहा है heavy metal poisoning is cause due to accumulation of certain metals in the body. तो क्या होता है कि कुछ ऐसी भारी धातुएँ होती हैं जो हमारे शरीर में धीरे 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 करके जमा होती जाती हैं। तो उनसे वो कैसे जमा होती हैं, फूड से, किसी तरीके के फूड से, पानी से या इंडस्ट्रियल केमिकल से बॉडी में। लेकिन इनको क्या ज़रूरत होती है, हमारी बॉडी को छोटी मात्रा में इन सब चीज़ों की ज़रूरत होती है हैवी मेटल्स की। लेकिन जब ज़्यादा मात्रा में ये हमारी बॉडी में पहुंच जाती हैं तो क्या करती हैं, वो हमारे टॉक्सिक बनती हैं और हमें हार्म करती हैं। आगे चलते हैं।
कह रहा what are the symptoms of heavy metals in the body. अच्छा, जो हैवी मेटल्स या फिर जो हानिकारक धातुएँ हमारी बॉडी में अगर इकट्ठा हो गई तो उनको कैसे पहचानेंगे, ठीक है। तो देखो इसका आंसर डी गलत हो गया है और इसका सही आंसर डी नहीं है। तो इसमें ये क्वेश्चन ही थोड़ा सा लिखने में गलत हो गया है कि what are the symptoms of heavy metals in the body. कह रहा है ऐसा कौन सा, इसमें ये होना चाहिए था कि not, what are the symptoms of not heavy metals in the body, मतलब ऐसा कौन सा सिम्टम है, ऐसा कौन सा लक्षण है जो शो करता है हमारी बॉडी में हैवी मेटल्स नहीं है। और इसका थोड़ा सा गलत हो गया है, इसको सही कर लीजिएगा। तो इसका ऑप्शन है A shortness of breath, B tingling in your hands and feet, C chills, D night blindness. तो हमारा जो इसमें से सही ऑप्शन है नाइट ब्लाइंडनेस, मतलब नाइट ब्लाइंडनेस जो होता है वो हैवी मेटल्स का बॉडी में होने का सिंबल नहीं होता है, ठीक है। यहाँ पे नॉट बढ़ा लेना क्वेश्चन में तो आंसर क्लियर हो जाएगा। शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ, हाँ, धीरे धीरे सांस चलना, ये भी अगर होता है तो मतलब हमारी बॉडी में हैवी मेटल्स जमा हो रहे हैं। Tingling in our hands and feet, अगर झंझनाहट जैसी हमारी बॉडी में होती है हाथ पैरों में, तो इसका ये मतलब होता है, हो सकता है कि हमारी बॉडी में हैवी मेटल्स जमा हो रहे हों। चिल्स का भी मतलब होता है, लेकिन नाइट ब्लाइंडनेस जो होता है विटामिन ए की कमी से होता है, इसलिए इसको ये हमारा रीज़न नहीं हो सकता है, मतलब ये लक्षण नहीं है ना, उसमें हमारे बॉडी में हैवी मेटल्स जमा होने का ये लक्षण बिल्कुल भी नहीं है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। The detection of heavy metals in drinking water supplies is extremely easy. कह रहा है कि हैवी मेटल्स पानी, पीने के पानी में हैवी मेटल्स हैं, ये पता करना बहुत ही ईजी है। तो ऑप्शन हमारे ए ट्रू, बी फॉल्स। तो सही आंसर है हमारा ए ट्रू, ये भी गलत है क्योंकि अच्छे से हम लोग बहुत जल्दी से नहीं पता कर सकते हैं, तो इसका सही आंसर यहाँ पे फॉल्स है। थोड़ा ध्यान से इसमें आंसर गलत लिख गया है मेरे से, सॉरी उसके लिए। आप लोग इसका आंसर बी फॉल्स मानिएगा। क्लियरिफिकेशन देख लेते हैं। Detection of heavy metals in drinking water supply extremely difficult, बहुत कठिन है, तो इसका आंसर मेरे से गलती से ये लिख गया है ट्रू, पर ये फॉल्स है, ठीक है। तो detection of heavy metals in drinking water supply is extremely difficult, बहुत कठिन होता है कि इसे पानी में हैवी मेटल से पता करना बहुत ही कठिन होता है। They can neither be seen nor can be smelled, ना ही तो वो आसानी से दिखाई देती है और ना ही आसानी से महक में आता है। Due to their property of being completely dissolving in the water, कह रहा है उसकी जो क्वालिटी होती है उसका क्या है कि कम्प्लीटली वाटर में घुल जाती है। Hence remains undetected in the water and easily pass through any purifiers. और भी क्या करता है, हैवी मेटल्स दिखाई तो देते हैं, नहीं तो महक आता है तो क्या करता है वो आसानी से, बहुत इतना ज़्यादा छोटे होता है तो प्यूरीफायर से, किसी प्यूरीफायर से बाहर निकल जाता है। तो अच्छे से चलते हैं अगले क्वेश्चन पे हम लोग।
कह रहा है how much time does take for mercury to leave the body. अगर बॉडी में मरकरी का मतलब ज़्यादा मात्रा पहुँच गई है तो कितने साल तक लग जाएँगे इसको बॉडी को धीरे धीरे हटने में बॉडी से। तो ऑप्शन हमारे ए दो two months, B two years, C eighteen months, D eighteen years. तो हमारा सही ऑप्शन है डी एटीन ईयर्स। यानी अगर हमारी बॉडी मरकरी पहुँच गई तो बाहर निकलने में कम से कम धीरे धीरे बाहर निकलेगी मरकरी तो अट्ठारह साल लगेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा, when did hazardous waste management act enacted in India. India में हैजार्डस वेस्ट जो एक्ट है, खतरनाक अपशिष्ट को रिमूव करने का जो एक्ट हमारे इंडिया में बना है पहली बार कब बना है? ए उन्नीस सौ अट्ठासी, बी उन्नीस सौ नवासी, सी उन्नीस सौ नब्बे, डी उन्नीस सौ इक्यानवे। तो सही हमारा आंसर है बी उन्नीस सौ नवासी। क्लेरिफिकेशन देख लेते हैं। कह रहा है hazardous waste management and handling rules come into existence in 1989 in India. India में आया है और ये किस लिए रिस्पॉन्सिबल है? Safe management of hazardous waste, जो खतरनाक अपशिष्ट होते हैं उनको अच्छे से मैनेज किया जाए उसके लिए ये रिस्पॉन्सिबल है।